Welcome to v_classes guys. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Jharkhand Excise Constable 2022 notifications के बारे में। तो दोस्तों आपको जैसा कि पता होगा कि अभी जो है स्टेट गवर्नमेंट ने notification जारी कर दी है एक्साइज कांस्टेबल को का, ठीक है। तो बात करते हैं दोस्तों, हम लोग सारे कुछ का डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं और आई होप कि आप जो है दोस्तों प्रिपेयर्ड हो गए अपनी फॉर्म को लेकर, अपनी फॉर्म को भरने को लेकर, और आई होप कि आप जो है दोस्तों प्रिपेयर्ड हो गए होंगे अपनी तैयारी को लेकर, ठीक है। तो मैं दोस्तों यहाँ पे तैयारी भी करवाता हूँ Jssc के किसी भी एग्जाम से रिलेटेड जो भी टॉपिक होते हैं, जो भी सिलेबस होते हैं, उसकी कवर की जाती है। और स्पेशली जो है दोस्तों एक्साइज के लिए हमने क्लास चला रखी है, तो आपने देखा नहीं दोस्तों तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरे प्लेलिस्ट पर जाकर विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ से अपनी तैयारी बेहतरीन कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग सारे, सारे डिटेल के बारे में हम लोग बारी बारी से डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। और सबसे पहले देख लेते हैं दोस्तों कि रिक्तियाँ जो है, कुल पोस्ट जो है दोस्तों एक्साइज कांस्टेबल के लिए कितनी है। तो बात करते हैं दोस्तों कि ये जो है एक्साइज कांस्टेबल जो है दोस्तों इसकी पोस्ट जो है दोस्तों आरक्षण कोटि के हिसाब से कैटेगराइज की गई है और उसके हिसाब से पोस्ट जो है दोस्तों डिवाइड की गई है। तो अनरिजर्व की बात करें तो दो सौ सैंतीस पोस्ट टोटल जो है दी गई है। अनुसूचित जनजाति जो एसटी में आते हैं उनकी जो पोस्ट दी गई है दोस्तों 148 जो है दोस्तों टोटल पोस्ट है। अब बात करते हैं दोस्तों कि एससी वालों को, अनुसूचित जाति वालों के लिए 57 जो सीट है दोस्तों आरक्षित की गई है। और ओबीसी 1 और 2 के लिए दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो कि 1 के लिए 50 और 2 के लिए 32, ठीक है। तो दोस्तों आपको पता होगा और इस हिसाब से दोस्तों आगे की बात करते हैं, ये तो रही टोटल पोस्ट की बात। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि सैलरीज, ये भी जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो देखिए सैलरीज की बात करें तो इसका पे स्केल जो है दोस्तों 19,900 से लेकर 63,200 तक अच्छी खासी स्केल है दोस्तों, ठीक है। और बात करें दोस्तों कि न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता इसके लिए क्या होनी चाहिए, तो मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्थान से मैट्रिक या 10वीं कक्षा से उत्तीर्ण होनी चाहिए दोस्तों आपको, ठीक है, मिनिमम। और बात कर लेते हैं दोस्तों, नेक्स्ट चलते हैं और हम लोग जो है दोस्तों बात कर लेंगे हम लोग सिलेबस के बारे में भी, लेकिन उससे पहले हम लोग मेजरमेंट जान लेते हैं, फिजिकल मेजरमेंट के बारे में भी, ये भी जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। फिजिकल मेजरमेंट की बात करें दोस्तों तो ये जो है आरक्षण कोटे के हिसाब से जो है कैटेगराइज की गई है। देखिए अनरिजर्व की बात करें दोस्तों तो न्यूनतम जो है मिनिमम जो हाइट चाहिए दोस्तों 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए, जिसमें कि चेस्ट जो होना चाहिए दोस्तों 81 सेंटीमीटर होना चाहिए। अनुसूचित जनजाति जो एसटी वाले हैं दोस्तों उनके लिए जो है 155 सेंटीमीटर चाहिए और एससी वालों के लिए भी 155 सेंटीमीटर हाइट चाहिए। और बात करें दोस्तों कि चेस्ट का तो 79 सेंटीमीटर दोनों के लिए चाहिए। बात करते हैं ओबीसी 1 और 2 के लिए दोस्तों तो 160 जो 160 सेंटीमीटर है दोस्तों हाइट चाहिए और जो चेस्ट की बात करें तो 81 सेंटीमीटर जो है दोस्तों चेस्ट की ज़रूरत है, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट बढ़ जाते हैं और अब बात करते हैं दोस्तों कि मिनिमम एज भी जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो देखिए मिनिमम एज की बात करें तो 18 ईयर है दोस्तों और मैक्सिमम की बात करें तो कैटेगराइज वाइज जो है दोस्तों यहाँ पे एज डिवाइड की गई है। तो अनरिजर्व की बात करें दोस्तों तो 25 ईयर है, आपको पता है।
बात करें दोस्तों ओबीसी, ओबीसी की बात करें दोस्तों तो 27 वर्ष दिया गया है और महिलाओं के लिए उसी तरीके से ओबीसी की, ओबीसी की बात करें तो 28 ईयर दिया हुआ है, ठीक है। उसी तरीके से दोस्तों एससी और एसटी वालों के लिए देखा जाए तो 30 ईयर दिया हुआ है, ठीक है। साथ में इंक्लूडेड महिलाएं भी हैं इसमें, ठीक है। और तो ठीक है, बात करते हैं दोस्तों अब क्या जान लेते हैं। अब जो है हम लोग सिलेबस के बारे में जानेंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों हम लोग जान लेते हैं ये रेसिडेंट के बारे में, ठीक है। रेसिडेंट के बारे में जानते हैं। देखिए रेसिडेंट जो है दोस्तों आपको नाइनटीन सेवन टू थाउजेंड नाइनटीन तक जो है कि हम लोग को उससे पूर्व अंच-, अंचलाधिकारी के स्तर से निर्गत स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा, ठीक है। तो आपको आप ये दे सकते हो ठीक से, ठीक है, क्या दिया हुआ है। अगर इसके, इसके आगे बात करें दोस्तों, अगर हम इसके आगे बात करें तो आप सिलेबस की बात करते हैं, ठीक है। देखिए उससे पहले जान लेते हैं दोस्तों कि फॉर्म भरने की स्टार्टिंग और लास्ट डेट है, तो अपन देख लेते हैं। देखिए पच्चीस दो दो हज़ार बाईस से लेकर छब्बीस तीन दो हज़ार बाईस तक जो है दोस्त-, दोस्तों डेट फॉर्म भरने की तिथि है। बात करते हैं दोस्तों, देखिए परीक्षा का जो पैटर्न है दोस्तों, एग्जाम्स का जो, जो पैटर्न है वो 3 स्टेप्स में ली जाएगी, ठीक है, 3 चरणों में ली जाएगी, जिसमें कि पहले चरण में दोस्तों शारीरिक दक्षता होगी, जिसमें कि फिजिकल होगा। तो इस बार जो दोस्तों स्टेट गवर्नमेंट ने वो झारखंड एक्साइज के लिए रूल जो है चेंज कर दी है। पहले जो दोस्तों फिजिकल होगा, ठीक है। बात करते हैं फिर जो है दोस्तों रिटर्न होगा और उसके बाद जो है मेडिकल होगी, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। तो इस तरीके से जो है दोस्तों कैटेगराइज की गई है परीक्षा का स्वरूप, ठीक है। देखिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि देखिए आपसे जो एग्जाम में पूछा जाएगा वो पत्र 1, पत्र 2 और पत्र 3 के हिसाब से, तो एक ही दिन एग्जाम एग्जामिनेशन ली जाएगी आपकी, ठीक है। तो पहला जो पत्र 1 में जो सब्जेक्ट होगा दोस्तों वो आप आपसे पूछा जाएगा हिंदी और इंग्लिश का लैंग्वेज, ठीक है। तो हिंदी जो लैंग्वेज होगा वो 80 क्वेश्चंस होंगे और इंग्लिश का जो होगा दोस्तों 40 क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। और बात करते हैं टोटल क्वेश्चंस की, तो 120 क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछा जाएगा पत्र 1 में, ठीक है। बात करते हैं कि सेकंड पेपर में क्या पूछने वाले हैं, तो लैंग्वेज पेपर होगा दोस्तों, जो क्षेत्रीय भाषा होगा, और क्षेत्रीय भाषा में आप कोई भी एक लैंग्वेज चूज़ करके आप इसको स्टडी कर सकते हो। मैं सजेस्ट करना चाहूँगा कि खोरठा या नागबार नागपुरी आप ले सकते हो, ठीक है। तो नागपुरी की भी तैयारी दोस्तों हम मैं करवा रहा हूँ, तो आप जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं और बहुत जल्द क्लास स्टार्ट होने वाली है। तो अब बात करते हैं पत्र 3 के। दोस्तों पत्र 3 में क्या पूछने वाले हैं, तो देखिए मैं बताना चाहता हूँ कि जो है जीएस का पार्ट होगा जिसमें कि 40 क्वेश्चंस होंगे, मतलब कि जनरल स्टडीज़ जीके क्वेश्चंस होंगे 40 क्वेश्चंस, और झारखंड राज्य से संबंधित जो झारखंड जीके होगा दोस्तों 50 क्वेश्चन इससे बनने वाले हैं, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों साइंस की, तो साइंस में 20 क्वेश्चंस होंगे और इसके क्लासेस भी मैं बहुत जल्द स्टार्ट कर रहा हूं, तो आप जो है मेरे साथ कंटिन्यू बनाने, बनाए रखने के लिए आप सब्सक्राइब कर सकते हो। और बात करें मैथमेटिक्स की, तो 10 क्वेश्चंस होते हैं पूछे जाएंगे। टोटल जो क्वेश्चंस होगा दोस्तों 120 क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, जीएस से पत्र 3 में। तो आपको जो है दोस्तों मेरिट जो बनने वाले हैं वो पत्र 2, ठीक है, पत्र 2 और पत्र 3 से जो है मेरिट बनने वाले हैं। तो आप जो है अपनी तैयारी को बेहतरीन बना सकते हो। आपको जो फोकस करना है दोस्तों वो सब्जेक्ट है जीएस और झारखंड जीएस, ठीक है। तो ये दो लोग, दो जो सब्जेक्ट है इस पे आपको ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। फिर उसके बाद विज्ञान जो है दोस्तों, साइंस जो है, इसकी जो क्लास है हम लोग करवा रहे हैं, तो आप जो है वन लाइनर क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लो, साइंस में और कुछ ज़्यादा नहीं पूछते। और टेंथ जो है दोस्तों ये आप जाहिर सी बात है कि आप अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो तो बेसिक आपको पता होगा और बेसिक से दोस्तों पाँच से दस क्वेश्चन आपको आने ही चाहिए, ठीक है। तो ये सारे के सारे दोस्तों इन्फॉर्मेशन हमने कम्प्लीटली दे, दे दी है। तो।